जरने तक पहुँचने के लिए यहां से दाहीनी तरफ मुड़े। इंदोर की ओर से आने वाले लोगों को यहां से दाहीनी तरफ मुड़ना पड़ता है। जरना यहां से लगबग 3 किलोमेटर की दूरी परिस्ती थे। इस तालाप के समिफ वाहन रखकर पेदल जाकर जरने को देख सकते हैं। यहां से भी जल आगे जाकर जरने का रूप धारन कर रहा है। कलकल करके बेहता हुआ जल कुछ इस तरह दिखाई दे रहा है। कुछ इस तरह जल यहां से होता हुआ इस चट्टान की सहायता से सीधा जरने का रूप धारन करता है नमस्कार मित्रों आपके सामने प्रस्तु थे पेड़मी जरना पेड़मी जरना पेड़मी नामक गाहों में इस्ती थे लाइन दोर अत्यारिक हो से यहां तक पहुँचने के लिए लगबख साथ किलोमीटर की दूरी ते करने पड़ती है जिसका वरणन कर दिया गया है इस जरने को देखने के लिए इस गने जंगल से होकर आना पड़ता है जिसके लिए एक से दो किलोमीटर की दूरी ते करने पड़ती है बोटी का द्रस्त्य। यह जर्णा कहीं टुकडों में गिरने के कारण और भी आकर्सक लग रहा है। आकर्सन का केंद्र बना हुआ है। बहुत ही खुबसुरत जर्णा सीड़ी नुमा आकार में दिखाई दे रहा है। बहुत सुन्दर अती सुन्दर जर्णा है यह। एक खुबसुरत जर्णा जंगल में इस्थी थे। गने जंगल में होने के कारण बहुत कम परियटकों को पता होगा कि यहां पर भी एक जर्णा है। परियटों को अपने साथ कुछ इस तरह बीज भी रखना चाहिए ताकि की खाली जगह में बीज को गार सके चारो तरफ हरियाली प्रक्रतीनी हरियाली की चादर ओड रखी है